CUET UG 2024 कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन रहने वाला है या फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, यानी लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, जिस तरीके से आप बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन दिए हो। क्यों? क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन रहने वाला है। तो किस तरीके से आपका क्वेश्चन होगा और कहां से प्रश्न पूछे जाएंगे, मैंने तो आपको कई बार वीडियो में बताया, लेकिन यहां पर साफ साफ एनटीए की तरफ से बताया गया है और आपको किस चीज़ की तैयारी करनी होगी ताकि उसी चीज़ से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये भी एनटीए ने इस अपडेट में पूरी डिटेल से साफ साफ क्लियर कर दिया है। वीडियो को पूरा देखिएगा और नए व्यूअर से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आने वाले टाइम में आपका सीयूईटी के लिए बहुत सारा चीज नया आपको दिखने को मिलेगा और वो सारा कुछ आपको बेहतर इस चैनल पर ही मिलेगी, क्योंकि सीयूईटी के रिगार्डिंग 2023 से ही स्टूडेंट को मैंने हर एक अपडेट प्रोवाइड किया है, ठीक है, तैयारी से लेकर उनके यूनिवर्सिटी में एडमिशन तक। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं अपडेट को लेकर कि क्या अपडेट है। आप सभी को पता है कि 31 तारीख तक उम्मीदवार कर सकते हैं आवेदन, यानी 31 तारीख तक आपका डेट बढ़ चुका है CUET UG 2024 का। खैर, इसके बारे में आप सभी को पता होगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर, ठीक है, ये वाला अपडेट। यहाँ पर देखिए किस तरीके से एनटीए के द्वारा सारा कुछ यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है। पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र को हल करें, हेडलाइन में है और ये बड़े अक्षरों में है, ताकि अगर स्टूडेंट अखबार को या फिर न्यूज़ को पढ़ेंगे ना तो इसको पढ़ना बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। ये क्यों बता रहा है एनटीए? ये इसलिए बता रहा है क्योंकि देखिए एनटीए जो एग्जाम कंडक्ट करवा रही है वो बहुत बड़े लेवल पर करवा रही है और इसमें इतना पॉसिबल नहीं है कि नए नए क्वेश्चन सेट करके आपको एग्जाम में दे सके, इसीलिए वह पिछले वर्षों के ही प्रश्न को रिपीट करेगा। और ये साफ साफ यही चीज़ स्पष्ट बता रहे हैं कि पिछले वर्ष के प्रश्न पत्र को ही हल करना है। आगे यहाँ पर देखिए, परीक्षा एक्सपर्ट राजकिशोर दुबे के अनुसार प्रश्नों का स्तर 12वीं बोर्ड एनसीईआरटी सिलेबस का होगा, यानी जो लेवल रहने वाला है वह किसी भी हाई लेवल बुक या फिर हाई लेवल कोई भी किताब से नहीं पूछा जाएगा। जो आपका एनसीईआरटी बुक है उसी बुक के आधार पर ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, उससे बाहर बिल्कुल भी नहीं प्रश्न पूछा जाएगा, चाहे वो आर्ट्स वाले बुक हो या फिर कॉमर्स वाले या फिर साइंस वाले, किसी भी डोमेन पेपर का अगर आप तैयारी कर रहे हो, चाहे वो लैंग्वेज पेपर ही क्यों ना हो। अब लैंग्वेज पेपर में क्या होता है कि सिलेबस थोड़ा सा अलग है, यानी जो आपने बारहवीं में पढ़ा उससे अलग यहाँ पर टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं एक वीडियो में लैंग्वेज पेपर का सारा सिलेबस डिस्कस कर दूंगा। तो उसमें लेवल क्या रहता है, तो उसमें भी लेवल एनसीईआरटी का होता है। जी हाँ, ग्रामर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर कॉम्प्रिहेंशन के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं लैंग्वेज पेपर में, वो सारे क्वेश्चन आपका ट्वेल्थ से ज़्यादा हाई लेवल नहीं रहने वाला है, इतना समझ लीजिएगा, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए क्या अपडेट दिया हुआ है कि 35 से 40% सवाल कॉम्प्रिहेंशन से होते हैं, यानी जो लैंग्वेज पेपर है, ठीक है, लैंग्वेज पेपर आपका क्या हो सकता है, हिंदी हो सकता है या फिर इंग्लिश हो सकता है या फिर उर्दू हो सकता है, इसके अलावा और भी लैंग्वेज पेपर है। तो इन सभी में जो कॉम्प्रिहेंशन होता है, यानी जो गद्यांश के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे ऊपर में लिखा रहता है कुछ कहानी के टाइप से और उसी के आधार पर आपका प्रश्न दिया रहता है, क्वेश्चन दिया रहता है, उस क्वेश्चन के आंसर को आपको सही सही उसमें टिक करना रहता है, ठीक है। तो वो होता है कॉम्प्रिहेंशन के सवाल। और यहां पर क्या बोला गया है, 35 से 40%। तो अगर देखा जाए टोटल आपका क्वेश्चन 40 प्रश्न रहने वाला है और इसका 40% अगर निकालिएगा जो आपका कॉम्प्रिहेंशन वाला क्वेश्चन रहने वाला है, तो देखिए यहाँ पर टोटल 16 क्वेश्चन आपका सिर्फ और सिर्फ गद्यांश के क्वेश्चन, कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन रहने वाले हैं, यानी आपको कहानी पढ़कर उसको उत्तर देना होगा। देखिए वो क्वेश्चन टफ नहीं है, लेकिन वो टाइम टेकन है, टाइम आपका बहुत ज़्यादा वो ले लेगा। क्वेश्चन पढ़ते में बहुत ज़्यादा टाइम स्टूडेंट उसमें व्यर्थ कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। उसमें आपको टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसकी प्रैक्टिस मैं करवाऊंगा, उसकी चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पर यह चीज़ आपको स्पष्ट तौर से बता दिया गया है कि लगभग 35 से लेकर 40% यानी 16 क्वेश्चन या फिर 15 क्वेश्चन, तो 15 क्वेश्चन अगर पूछा जाए और आपने सही कर लिया तो सोचिए 15 यानी एक क्वेश्चन 5 नंबर का होता है, तो 15 पचे 75 मार्क्स आपका ऑटोमेटिक आ सकता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा। और ये जो आपका कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन रहेंगे वो बहुत अलग अलग प्रकार के होते हैं। सारे टाइप के कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा, किस किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, उसको भी आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है। परीक्षा में इनको जल्दी और सही प्रकार से हल करने के लिए आपको बार बार रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का प्रैक्टिस करनी चाहिए, यानी पढ़कर और उसके आंसर को ढूंढकर इसका प्रैक्टिस आपको ज़्यादा से ज़्यादा करना होगा, ठीक है, तभी आपके लिए बेटर होगा, टाइम मैनेजमेंट सही से कर पाओगे। रीडिंग कंप्रीहेंशन के स्टाइल को जानने के लिए पुराने सवालों के क्वेश्चन पेपर को भी हल करना होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर क्या बताया गया, ये रीडिंग कंप्रीहेंशन के लिए भी नहीं है, सारे पेपर के क्वेश्चन के लिए। पेपर में किस लेवल का क्वेश्चन है वो करने के लिए आपको सबसे पहले पिछले वर्षों का प्रश्न पत्र जानना होगा, उसको हल करना होगा। वही चीज़ यहाँ पर बता रहा है। इस साल से कुछ और भी पेपर ऐड हुए, जैसे कि फैशन स्टडीज़ और टूरिज्म जैसे और भी विषय इस प्रवेश परीक्षा में शामिल किए गए हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल, क्वेश्चन का टाइप किस तरीके से रहेगा, एमसीक्यू रहने वाला है या फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो याद रखिएगा सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है सीयूईटी के एग्जाम में, हमेशा आपका एमसीक्यू क्वेश्चन ही रहता है। ऑप्शन रहेंगे, उनमें से आपको एक का उत्तर देना है। अब यहाँ पर सवाल उठेगा कि सर ऑनलाइन एग्जाम होता है कंप्यूटर में, तो उसमें चलिए ठीक है एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा, उसमें हम लोग ऑप्शन को क्लिक करके टिक करके सारा कुछ आंसर वहाँ पर करके आ जाएंगे। लेकिन जो ऑफलाइन एग्जाम होगा वो ऑफलाइन मोड में क्या एमसीक्यू क्वेश्चन ही रहेगा? बिल्कुल, जैसे ऑफलाइन में ओएमआर सीट पर आप लोग एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर देते थे ना, उसी तरीके से यहाँ भी एमसीक्यू क्वेश्चन बेस्ड ही रहने वाले हैं सारे प्रश्न। तो उम्मीद करते हैं जो भी आपके माइंड में डाउट था, क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएंगे, क्वेश्चन का लेवल किस तरीके से रहने वाला है और क्वेश्चन का पैटर्न क्या रहने वाला है, वो सारा ऑफिशियल तरीके से मैंने आपको अपडेट दे दिया है। अब किसी के माइंड में अगर कोई भी सवाल होगा तो आप कमेंट बॉक्स में उन सभी सवालों को कमेंट कर सकते हो, उसके रिगार्डिंग मैं आपको हमेशा वीडियो प्रोवाइड करूंगा। मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में।